Hello friends, welcome to my study sheet channel. दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में physical education exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष टॉपिक वाइज रख रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 45 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है। उन सब वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं और डेली बेसिस पे MCQs का प्रैक्टिस करना न भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाले कार्य तथा उससे संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है। यह परिभाषा किसने दी है? तो दोस्तों, जहां पे आपका शारीरिक शिक्षा के बड़े क्षेत्र का या संपूर्ण क्षेत्र आ जाए और साथ ही साथ मांसपेशियों से होने वाली कार्य और उससे संबंधित प्रतिक्रिया शब्द आ जाए तो वो परिभाषा रहेगा आपका जेबी नेस का। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट परिभाषा है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति की शारीरिक क्रियाओं का जोड़ है। यहाँ पे सारी क्रियाओं का जोड़ जो परिणामों के आधार पर चयनित एवं संचालित की जाती है। किसका कथन है? तो यह option number C J F Williams का कथन है। दोस्तों, शारीरिक शिक्षा के सभी परिभाषाओं को का वीडियो मैं बनाई हूँ, जो जिस वीडियो को देख करके आप कभी भी शारीरिक शिक्षा की किसी भी परिभाषा को भूलेंगे नहीं दोस्तों। एक बार उसको आप बस देख लेंगे तो सभी परिभाषाएं याद हो जाएंगी, एकदम ट्रिक वाइज बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा होती है। यह परिभाषा किसने दी है? इस परिभाषा को दिया है जेबी थॉमस ने। ऑप्शन नंबर डी, शरीर के द्वारा शरीर के लिए क्रिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाईएमसीए शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का सर्वप्रथम आचार्य कौन था? जैसा कि आप सबको पता है, option number C H C Buck. दोस्तों YMCA college of physical education Madras में, अब चेन्नई बोला जाता है उसको, में एच सी बक ने 1920 में YMCA college of physical education की स्थापना की। वे इसके प्रथम आचार्य यानी प्रिंसिपल बने और भारत में शारीरिक शिक्षा को शुरू किया और इन्हें भारत में शारीरिक शिक्षा का पितामह भी कहा जाता है। इस संस्था ने भारत में शारीरिक शिक्षा को अपने पैरों पर खड़ा करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। दोस्तों, यह एशिया का प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय है और साथ ही साथ यह भारत की प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय भी है। दोस्तों, ये तो भारत में वाईएमसीए 1920 में एस सी बक द्वारा स्थापित किया गया, बट कभी-कभी पूछ देता है दोस्तों कि वाईएमसीए की स्थापना इंग्लैंड में कब हुआ था? तो सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ था वाईएमसीए की स्थापना। कब? 6 जून 1844 लंदन में जॉर्ज विलियम के द्वारा इंग्लैंड में इसकी स्थापना किया गया था। एंड दोस्तों, अमेरिका में अठारह में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में प्रशिक्षण शुरुआत हुआ था वाईएमसीए का। ये भी आपको याद रखना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय वाईएमसीए की स्थापना कब हुई? तो इसका सही ऑप्शन है 1920, आप सबको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम है। तो भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय कौन सा था दोस्तों? तो सबसे पहले 1920 में एस सी बक ने YMCA college of physical education Madras की स्थापना किया था। तो भारत में खुले प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय का नाम क्या है? YMCA college of physical education Madras. दोस्तों, यहीं पे यदि पूछता कि भारत में खुले प्रथम राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण महाविद्यालय कौन है, तो यहाँ पे Lakshmibai college of physical education हो जाता है दोस्तों, क्योंकि राष्ट्रीय शब्द जुड़ा जाता है, क्योंकि ये तो निजी है, ठीक है, वाईएमसीए निजी निजी संस्था है, जबकि Lakshmibai college of physical education एक गवर्नमेंट संस्था है। तो वहां पे पूछता कि राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षण महाविद्यालय कौन है भारत में प्रथम, तो Lakshmibai college of physical education. यहाँ पे क्या पूछा है? प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय पूछा है, तो YMCA college of physical education है, ठीक है। और राष्ट्रीय शब्द जोड़ देगा तो वहां पे लक्ष्मीबाई कॉलेज हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि भारत में शारीरिक शिक्षा को किसने शुरू किया था? तो दोस्तों भारत में शारीरिक शिक्षा को शुरू किया था एच सी बक ने। दोस्तों इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछा है कि भारत में पहला शारीरिक शिक्षक शिक्षक प्रशिक्षण कॉलेज कहाँ शुरू किया गया था? तो चेन्नई में शुरू किया गया था वाईएमसीए को। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे भी एक और क्वेश्चन पूछा है इससे रिलेटेड दोस्तों कि जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाईएमसीए की स्थापना की? तो जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाईएमसीए की स्थापना किया था दोस्तों? 1844 में। Option number D correct answer हो जाएगा। 6 जून 1844 लंदन में जॉर्ज विलियम ने वाईएमसीए की स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी व एनएसएस जैसे शिविरों के आयोजन को प्रोत्साहित करने वाले अभिकरण कौन से हैं? धार्मिक संगठन, निजी एजेंसियां, युवक सेवा एजेंसियां, शासकीय एजेंसियां। तो दोस्तों यहाँ पे एनसीसी एनएसएस, यहाँ पे एन नेशनल शब्द लगा हुआ है, यहाँ पे यह शासकीय एजेंसियां होंगी, ठीक है। एनसीसी तथा भारत सेवक संघ एनएसएस आदि के आयोजन को प्रोत्साहन करने वाले अभिकरण शासकीय एजेंसियां यानी केंद्र अथवा राज्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी का पूरा रूप है क्या है? National cadet corps. Option number D correct answer हो जाएगा। दोस्तों जो एनसीसी है इसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसका मुख्य उद्देश्य था भारत की रक्षा के प्रति युवकों तथा युवतियों को जागरूक करना तथा अंतिम रक्षा पंक्ति के लिए तैयार करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीसी की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों 1948 में किया गया। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यूपी टीजीटी 2016 का क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय फिटनेस कोर की स्थापना हुई थी, कब हुआ था? तो 1965 में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। भारत में राष्ट्रीय फिटनेस कोर या नेशनल फिटनेस कॉर्प्स एनएफसी की स्थापना हुआ था 1965 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, sports training से प्रश्न है कि अंतराल प्रशिक्षण से विकसित किया जाता है क्या? दोस्तों अंतराल प्रशिक्षण से क्या विकसित किया जाता है? यह एंड्योरेंस डेवलप करने के लिए कौन कौन सी विधियां होती हैं? जैसा कि sports training में मैंने हर एक टॉपिक पर वीडियोज बनाए हैं। तो दोस्तों एंड्योरेंस डेवलप करने के लिए चार विधियां होती हैं, कंटिन्यूअस, इंटरवल, रिपीटेशन, कंपटीशन, ठीक है। तो उसमें से आपका कंटिन्यूअस मेथड एंड्योरेंस डेवलप करती है, जिसमें से एक सर्किट ट्रेनिंग होता है, वो स्ट्रेंथ एंड्योरेंस डेवलप करता है, और अंतराल प्रशिक्षण जो होता है इंटरवल मेथड, वो गति सहनशील सहन शक्ति यानी स्पीड एंड्योरेंस को डेवलप करता है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों अंतराल प्रशिक्षण के से गति सहन शक्ति को विकसित किया जाता है, यानी स्पीड एंड्योरेंस को। गति सहन शक्ति उच्च गति पर थकान भरी परिस्थितियों पर गतिविधियां करने की योग्यता होती है। एक अत्यधिक जटिल योग्यता है जो विस्फोटक शक्ति, गति तथा सहन क्षमता पर निर्भर करती है। यह स्थानीय मांसपेशियों, सहन क्षमता तथा लैक्टिक अम्ल को सहन करने की योग्यता पर भी निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसका विकास सतत अंतरावधि दौड़ द्वारा किया जाता है? ठीक है, क्या पूछा है, किसका विकास सतत यानी कि कॉन्टिन्यूअस, अंतरावधि यानी कि इंटरवल मेथड द्वारा किया जाता है। किसका विकास किया जाता है दोस्तों? तो किसका, किसको विकसित करने की विधियां हैं? तो यह सहन शक्ति यानी इंड्योरेंस डेवलप करने की विधियां है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत। दोस्तों इस पर ट्रेनिंग आप अच्छे से पढ़े होंगे तो इन सब क्वेश्चंस का आंसर आप देते जाते होंगे। दोस्तों प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति यानी रेस्ट एंड केफर्ड थ्योरी किसे कहा जाता है दोस्तों? ये कहा जाता है आपका अंतराल प्रशिक्षण में, यानी कि इंटरवल ट्रेनिंग को। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्यों कहा जाता है इसको रेस्ट एंड केफर्ड यानी प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे कुछ समय तक प्रशिक्षण किया जाता है, यानी हार्ट रेट इसमें 160 से 140 से 80 तक होता है, हो जाता है। इतना तेज हम प्रशिक्षण करते हैं या खिलाड़ी को हर बार तेज गति से कार्य करने किया जाता है और कुछ समय तक उसको रिकवरी पीरियड में रखा जाता है, और जो ही उसका हार्ट रेट 20 से 120 से 130 तक हो जाता है, यानी कि पूर्ण रिकवरी नहीं होता है, इसमें अनकम्प्लीट रिकवरी होता है दोस्तों, पूर्ण रिकवरी नहीं होता है इंटरवल मेथड में। जो ही वो उसका हार्ट रेट 180 तक चला जाता है, एकदम एकदम थक जाता है, तुरंत उसको रेस्ट दिया जाता है और पूरा रेस्ट नहीं दिया जाता है। जो ही उसका हार्ट रेट 120 से 30 पहुंचता है उसको पुनः कार्य आरंभ किया जाता है, पुनः पुनः ट्रेनिंग आरंभ कर दिया जाता है।
दोस्तों, और इसके भार को बढ़ाया जा सकता है, इसीलिए इसको प्रयास एवं पुनः शक्ति प्राप्ति का सिद्धांत कहा जाता है दोस्तों। और इसकी खोज किसने किया था? अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल ट्रेनिंग मेथड की खोज किसने किया था दोस्तों? इसकी खोज किया था फिनलैंड के एथलेटिक कोच रेंडले एंड गर्चरर विकिला ने किया था। ठीक है, अबेबे विकिला भी बोला जाता है, 1920 में किया था इस प्रशिक्षण विधि का आविष्कार। और इसको दोस्तों इस प्रकार के व्यायामों को टेरेस प्रशिक्षण के नाम से भी जाना जाता है। किस प्रशिक्षण के नाम से? टेरेस प्रशिक्षण के नाम से भी जाना जाता है। एंड दोस्तों एक नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंतराल प्रशिक्षण विधि का प्रतिपादन किसने किया? अंतराल प्रशिक्षण विधि का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों इसका प्रतिपादन अभी मैं तुरंत बताई हूँ, बिकिला। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन से प्रशिक्षण ढंग में एरोबिक तथा अनएरोबिक क्रिया ऊर्जा प्रयोग होती है? तो कौन से प्रशिक्षण ढंग में एरोबिक अनएरोबिक क्रिया प्रारंभ की जाती है? की जाती है तो यह अंतराल प्रशिक्षण में। अंतराल प्रशिक्षण शरीर को दो ऊर्जा उत्पन्न करने वाले तंत्र एरोबिक तथा अनएरोबिक का पूरा इस्तेमाल होता है। एरोबिक तंत्र वह है जो ऊर्जा को मीलों सैर करने या दौड़ने की आज्ञा देता है, जो ऑक्सीजन का उपयोग करके शरीर के सभी स्रोतों से कार्बोहाइड्रेट को लेकर के ऊर्जा में बदलता है, बदलने का कार्य करता है। जबकि एनारोबिक तंत्र में क्या होता है, इसके विपरीत होता है। यह ऊर्जा बनाता नहीं है जो हमारे शरीर में स्टोर रहता है, ऊर्जा उसी का उपयोग करके ऊर्जा को खपत करता है। यानी कि एरोबिक में जो हमारे शरीर के सभी स्रोतों से ऊर्जा बना करके खर्च करता है, जिससे हम अधिक समय तक क्रिया कर लेते हैं। जबकि अनएरोबिक में क्या होता है, इसके विपरीत होता है, वह ऊर्जा बनाता नहीं है, उसके अलावा जो हमारे शरीर में ऊर्जा एकत्रित है, स्टोर है, उसको ही वह यूज करता है, जैसे कि उससे ऊर्जा लेकर दौड़ने, कूदने या भारी वजन उठाने में उपयोग करता है। दोस्तों आप समझ गए होंगे एरोबिक अनएरोबिक दोनों की प्रक्रिया क्यों इसको कहा जाता है। तो एरोबिक अनएरोबिक ऊर्जा प्रयोग होती है किस प्रशिक्षण ढंग में? अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल मेथड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस प्रशिक्षण में लाभकारी विश्राम अवधि का उपयोग किया जाता है? तो विश्राम अवधि का उपयोग किसमें किया जाता है दोस्तों? अंतराल प्रशिक्षण में, इंटरवल मेथड में। ठीक है, निम्न तथा उच्च तीव्रता के व्यायाम किए जाते हैं, जिसे बीच बीच में विश्राम के अंतराल रखे जाते हैं। यह विधि कार्य और विश्राम के प्राकृतिक तारतम्यता पर आधारित होता है। इसको रेस्ट एंड केफर्ड विधि भी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सी प्रशिक्षण विधि कार्य एवं विश्राम के प्राकृतिक तारतम्यता पर कार्य करती है? तो दोस्तों दो तीन क्वेश्चन इसी पे हो गया, तो आपको पता चल ही गया होगा। इसका option number D correct answer हो जाएगा, अंतराल प्रशिक्षण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्तृत अंतराल विधि में तीव्रता होती है। तो विस्तृत अंतराल विधि में तीव्रता क्या होती है दोस्तों? यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। विस्तृत अंतराल विधि में तीव्रता हो जाता होता है 30 से 40 परसेंट। यहीं पे आपका गहन अंतराल विधि यानी कि इंटेंसिव इंटरवल मेथड बोलता है कि उसकी तीव्रता कितना होती है, तो उसकी होती है 80 से 90 परसेंट, जबकि विस्तृत अंतराल विधि यानी कि एक्सटेंसिव इंटरवल मेथड का तीव्रता होता है यानी इंटेंसिटी होती है 30 से 40 परसेंट। दोस्तों विस्तृत अंतराल विधि में एथलीट एक सेट के लिए लगभग 20 से 30 पुनरावृत्ति करेगा और उस सेट की अवधि अधिकतम 30 से 40 प्रतिशत वजन के साथ 60 सेकेंड होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस तकनीक में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है? दोस्तों यहाँ पे क्या शब्द प्रयोग हुआ है? कार्य और पूर्व स्थिति बहाल यानी कि रेस्ट देने के लिए किन चरणों का प्रयोग किया जाता है, बल दिया जाता है, तो किसमें? तो अंतराल प्रशिक्षण यानी इंटरवल मेथड में। तो यहाँ पे मध्यांतर प्रशिक्षण लिखा हुआ है यानी कि इंटरवल training method, option number C यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिसमें उच्च तीव्रता एंड निम्न तीव्रता, जिसमें लो एंड हाई इंटेंसिटी वाले व्यायाम बीच बीच में आराम दिया जाता है और इसमें इस तकनीकी में कार्य और पूर्व स्थिति बहाल होने के निर्धारित चरणों पर बल दिया जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इसी आधार पर क्वेश्चंस बदल के पूछा जाएगा, कोई नया क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इसी में से बदल के पूछा जाएगा। इंटरवल मेथड जैसे पूछा है उसको कई प्रकार से घुमा के पूछ सकता है। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे डेली बेसिस पे मैं आपके लिए वीडियोज बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, इससे जो भी मैं नया वीडियो नेक्स्ट टाइम अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।